जब आप YouTube का चैनल स्टार्ट करते हैं, तो दो प्लग-ईन सबसे ज़ादा आप लोग इस्तेमाल करते हैं. पहला होता है ट्योबर्डी, दूसरा होता है विदाइक्यू या पहला विदाइक्यू भी हो सकता है और दूसरा ट्योबर्डी भी हो सकता है. अब यह जो plugins होते हैं या को एक छोटे से software होते हैं जो Chrome extension से आपके चैनल के बारे में बहुत कुछ बताते हैं लेकिन इसमें बहुत ज़दा confusion भी होता है तो आज की इस वीडियो में सारे confusion में दूर करने वाला हूँ वीडियो को अगर आप अंतक देखते हैं तो paid में आपको क्या मिलता है और आपका जो unpaid free version होता है उसमें आपको क्या मिलता है ट्यूब बड़ी के क्योंकि ये वीडियो पूरी तरह से tube बड़ी पे फोकस रहेगी मैं आपको दोनों तरीके से बताऊँगा कि किस तरह से आपको free version में और paid version में काम करना चाहिए मैं हूँ अपिशेक आप देख रहे है टेक्निकल भट्टांगर योट्यूब चैनल आज की वीडियो keyword research, topic planner और कैसे कैसे trends हाते हैं किस तरह से आपको वीडियो को plan करना चाहिए जो मेरे खुद के experience रहे ट्यूब बड़ी के साथ पिछले एक साल से मैंने शुरूबात free से ही की थी लेकिन TubeBuddy ने मुझे ही offer दिया और मेरे पास mail आया और उन्होंने मुझे केवल 700-800 रुपे में मुझे pro version जो है वो provide करा दिया तो आपको try तो बिल्कुल करना चाहिए TubeBuddy, link description box में मैं छोड़ दूँगा आप वहां से trial कीजिए अगर आपको वो पसंद आता है in that case फिर आप के पास जरूर mail आएगा जिसमें वो आपको pro mode lifetime के लिए बहुत अच्छे तरीके से heavy discount में आपको provide करा देंगे इसके अंदर TubeBuddy के अंदर आपको weighted और unweighted score मिलता है आपको click magnet मिलती है जो हाला कि वो legend में मिलती है मैं अभी आपको PC पर समझाओंगा कि किस तरह से आपको approach जो है वो TubeBuddy के साथ करनी चाहिए TubeBuddy बहुत अच्छे तरीके से आपके channel को grab करता है आपको ये बताता है कि आप जिस keyword के उपर target करने जा रहे हैं वो आपके channel के लिए है भी या नहीं है यानि कि उस पर searches आपको मिलेंगी या नहीं मिलेंगी साथ-साथ उससे related जो tags है उससे related जो topic लोग search कर रहे हैं वो क्या है किस तरह से search results में आपकी जो वीडियो है वो आपकी किस तरह से दिखाई देगी आपका जो history है उस keyword की वो क्या है ये सारी चीज़े आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो कहीं पर भी skip मत कीजेगा अगर आप skip करेंगे तो मुझे लगता है कि नुकसान सिर्फ आप ही का होगा इसके अंदर क्योंकि मैं तो यूज़ कर रहा हूँ काफी समय से और आपको ये वीडियो कैसी लगेगी आप मुझे कमेंट करके भी बताएंगे साथ-साथ अगर आप इसको स्टॉल करना चाहते हैं तो आप फिरी हैं क्रोम से स्टॉल कर सकते हैं या मैं एक लिंक ठोड़ूँगा आपके लिए उस लिंक से भी आप जो है स्टॉल करने के लिए कुछ नहीं है आपको क्रोम के वेब स्टॉर पर जाना है और सर्च करना है दूबड़ी वह स्टॉल हो जाएगा उसके बाद आपको एकाउंट के रिएट वहाँ पर करना होगा अनले सेंटल के बहुत उपर से कोई प्रॉबलम आजाए तो बात अलग रही लेकिन काफी समय से में इस्तेमाल कर रहा हूं ऐसी कोई दिक्कत आई नहीं है कोकि यह जितने भी डवलोपर से हैं यह गूगल सर्टिफाइड है तो यहां पर सबसे पहले जब आपका इस्टॉ सेम चीज़ है लाइब स्ट्रीम आपने कितने की है वह आपको दिखाता है प्लेलिस्ट आपने कितनी बनाई है वह आपको दिखाता है कमेंट्स आपके कितने आये हैं वह आपको दिखाएगा साथ सत एनलेटिक्स आपके यूट्यूब अनलेटिक्स है साथ साथ रियल लेंगे और पर क्लिक करेंगे तो यह आपके रियल टाइम में कितने व्यू चल रहे हैं वो सारे चीज़े आपको दिखाएगा बहुत बेसिक सी चीज़े हैं इसमें मुझे लगता है कि कोई ज्यादा कन्फूजन आपको नहीं होगा इसका जो इंटरफेस है उसमें अगर आप देखें तो यहां पर मैसेज़े आते रहते हैं इनका खुद का भी यूटूब चैनल है उसके जो भी इंसाइट्स आते हैं या कोई भी अपडेट आता है तो उसके ओपर यह लोग वीडियो बनाते ह इंडर्ष्ट्री की निउस जो इंडर्ष्ट्री में इस समय चल रहा है मतलब यूटूब में क्या-क्या नया-nया अपडेट आ रहा है वो आप यहां से आप देख सकते हैं इसे 5 मार्च को कोई अपडेट आया है तो यह मैटर करता है कि आपका चैनल किस बेस पर है मतलब अगर आपका टेक का चैनल है तो आप इसको एक बार जरूर देखेंगे पढ़ेंगे और क्योंकि यूटूब से लेटेड़ आप वीडियो बनाते हैं अगर इवन अगर आपका नॉन टेक्निकल चैनल है आस्ट्रोजी रेसिपी एजूकेशन तब भी आप इसको क्योंकि मैंने सब्स्राइबर्स अपने हाइड करें हैं तो इसलिए आपको दिखेंगे नहीं हाँ पर और आपके जो चारलाक व्यूज होने वाले हैं वो कितने उसमें कम रहे गए हैं आपके अप्लोड कितने हो गए हैं इसमें आपको ये सब मिलता है 300 अप्लोड में कर च सकते हो और देखो जैसे मैंने आपसे कहा था कि ये यूट्यूब सर्टिफाइड है तो यह जो ऑप्शन से यह बहुत बेसिक से और यहां पर यह भी जो इंटर यूआई है वह ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है मेरा लाइसेंस प्रो है मैंने यहां पर प्रो लाइसेंस यहा हेल्थ है आपके वो सब चीज़ें आपको चलती है लेकि इसमें से कुछ चीज़ें जो होती है वो आपके लेजेंट वाला जो इनका है प्रीमियम बर्जन उसमें चलती है प्रो में वो नहीं चलती है जितनी चलती है उतरे में आपको बताऊंगा तो सबसे पहला जो आता ह है वो आता है आपका keyword explorer keyword explorer बहुत important है इसको बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसी से आपको पता जलेगा कि आपकी जो videos है या आपके जो keyword research है वो क्या करी है यहां पर सबसे चीज यह रहती है कि आप worldwide में क्या चल रहा है United States by default दिखा रहा है यहां से आप अपनी country जो भी आपकी country है उसको आप यहां से select कर सकते हैं जैसे कि हमारे case पर हम इंडिया में हैं तो हम इंडिया में आज क्या searches हुई वो आपको हैवा पता चलती है जैसे कि women's day 2021 इस सबसे ज़्यादा सर्च हुआ इसको अगर आप explore करेंगे तो और आपको पता चलेगा कि आज की date में इसका क्या हिसाब है ठीक है back to the trending पर आते हैं हम लोग and इसमें और हमें पता चला कि रिया चेशलवर्ती ट्रेंट कर रही है असमें मतलब यूटूब में सबसे ज़्यादा सर्चेज हो रही हैं और कितने सर्चेज हो रही हैं 20,000 प्रस सर्चेज हो रही है इस तरह कि जो चीजे हैं अगर आपका निश इस तरह के का है तो आपको यहां से exactly पता चल जाता है कि हाँ आज जो है वो क्या चल रहा था अब यहां पर मैं आपको Women's Day 2021 एक कीवर्ड हमें मिला हम उसी को explore करते हैं उससे से जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से यह सारा जो इसका algorithm है वो किस तरह से काम करेगा तो यहां पर हमने Women's Day 2021 लिख दिया और explore कर दिया अब यहां पर आपको एक data आपके सामने आएगा जो अभी आपके सामने आएगा अब यह data ऐसा है कि इसमें वेटेड और अनवेटेड है अब इसमें मैं अगर देखूं तो यहां पर बहुत बढ़िया excellent इसका जो आपमारा आ रहा है मतलब यह हमें suggest कर रहा है कि excellent है इसकी searching अब क्यों है उसको समझें और इसके जो वीडियो searches है web searches है और वीडियो topics है इनको मैं एक एक चीज़ को बारी की से आपको जो है वो समझाने वाला हो देखें यहां पर तीन तरीके की चीज़े है green, yellow और red अभी आपको मैं searches करके दिखाऊ हुआ कि कहां पर green आ रहा है कहां पर yellow आ रहा है तो यहां पर क्या हुआ कि हमारे पास सबसे पहले क्या आया यह search volume इसकी excellent है और यह weighted है यह specific channel के लिए है मतलब जो मतलब आपका जो channel है उसके एसाब से यह जो है वो रखा गया है उसके साथ competition क्या है competition इसका ना जादा है ना कम है बिलकुल middle में है साथ-साथ इसकी जो optimization strength है इसको आप पढ़ सकते हैं यहां से the number represent how well optimized the top ranking videos are in the search phases if they are not well optimized then it provides you opportunity to break in the rank for the keyword by properly optimizing your videos like, title, description and tags यह आपको यह बता रहा है यह बहुत important है इसको skip मत करना यह आपको यह बता रहा है कि optimization strength जो है वो बहुत अच्छी है इसकी यानि कि बहुत सारे लोगों ने वीडियो बनाए है लेकिन बहुत सारे लोगों ने उसके अंदर जो women's day 2021 है उसका title description में कहीं ना कहीं कु आपको और भी चीज़ा दिखाऊंगा कि किस तरह से यह सारा यहां पर काम करता है इसके बाद जो most important बात आती है वो आती है हमारी कि lowest view count found in the top ranking videos आपको lowest वीडियो पे जो सबसे कम वीडियो आ रहे है rank जो कर रही है वीडियो उसमें 7 वीडियो आ रहे है और आपके average views कितने आते हैं 68 लास्ट जो फाइब वीडियो में आपकी जो average वीडियो आएं वो 68 आएं that means अगर आपको 68 वीडियो भी आते हैं तब आप इस जो आपका women's day 2021 है इसको आप easily crack कर सकते हो और average वीडियो जो आ रहे हैं वो 305 आ रहे हैं क्यों आ रहे हैं इसके पीछे भी रीजन है इ इसलिए उसी दिन वो वीडियो आ रहे हैं उसके बाद वो नहीं आ रहे हैं यह तो हुआ weighted मतलब आपके चैनल के हिसाब से दूसरा आता है हम unweighted यह आपका free version में आपको मिलता है यह जो आप free version डाउनलोड करेंगे तब आपको यही दिखाई देगा weighted score आपको दिखाई नह नहीं देगा इस बात का विशेश ध्यान रख लेजेगा यह मैं आपको बिल्कुल clear बता रहा हूं unweighted score unweighted score का मतलब यह हो गया कि यह जो सर्च है यह बहुत जादा जादा हो रही है और यह extremely competitive है अगर आप इसके उपर काम करना चाहते हैं तो competition तो यहाँ पर जादा है यह देखी दोनों का बड़ा different आपको दिखा रहा है यह आपके channel के साब से दिखा रहा है यह generalized दिखा रहा है अभी generalized जब दिखा रहा है तो search volume तो है और optimization भी है लेकिन competition भी इसका काफी हर्त तक यहाँ पर red की स्तिथी में आपको दिखा रहा है तो यह कहने का मतलब हो गया कि अ study या with IQ किसी कभी इस्तिमाल करें तो इसको एक महीने के लिए लें लेकिन उसका paid burden आपको जरूर लेना है तो यहाँ पर इस्तिथी साफ तो हुई लेकिन यह नहीं पता चला कि कितने हमें views चाहिए हैं जिससे हमारी जो videos हैं वो हमारी rank करने लग जाए तो यह weighted or un weighted आपको सम search की जा रही हैं इस समय ट्रेंडिंग में इसके साथ-साथ यह तो हमारी YouTube की search हो गई हैं यह हमारी होगी web searches कि web पर यानि कि Google पर क्या search हो रही है अब आप इस पर ध्यान रखेगा कि Google पर क्या search हो रहा है और हमारा web पर क्या search हो रहा है इन दोनों में जो समनताएं हैं जैसे यह आ गया यह आ गया और यह आगया यह आपको अपने टाइटल्स में रखना है अपने टैक्स में रखना है और डिस्क्रिप्शन में आपको रखना है इसके साथ-सके वीडियो topics क्या हैं what women's day 2021 अब इसमें भी आप डीपर जा सकते हो मतलब इसमें भी deep searching आप कर सकते हो जै है जो हमें टॉपिक से मिला यहां पर डिटिर्बिट ऑप कॉंपिटेशन बद इस की वर्ड इस सर्च तो ओफन इट्स वर्ट अब यह फिरी वर्जन में भी आपको दिखा रहा है कि वह इसके लिए आप काम कर सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं यहां पर आपको यह जो कीवर्ड है इस पर लोग सर्च भी कर रहे हैं एक्सलेंट सर्च हैं कॉंपिटेशन में मिडल में है और उप्टिमाइजेशन भी आपकी जबरदस्त है इसी के साथ साथ यह तो आपको सर्च बिला वैब सर्च बिला और वीडियो टॉपिक्स मिला हाँ पर देखो वोवोबन स्टै हर जगे आपको वोबन स्टै मिलेगा एविन हैप्टी इंटरनेशनल वोबन स्टै तो यहां पर आपका जो डिवर्ड हो गया वह आपका टैग्स में आपको बहुत असानी के साथ मिल जाएगा तो यह बहुत इंपोर्टंट चीज हो जाती है मित करता हूँ आपको यह समझ में आ गई होगी कहीं पर आपको कोई प्रॉब्लम आई नहीं होगी इसमें अब इसको थोड़ा सा हम रिजर्ड्स के केसिस में चलते हैं जो यह optimization वाली आती है बात तो यहां पर मैं इसको हटाता हूँ और यहां पर movement स्टे लिखता हूँ देखते हैं कि हमारे पास अभी भी हमारे पास इसमें शुरू में कहा कि अब देखो आप अभी क्या था average searches 350 देखा रहा था अभी 790 हो गए ठीक है एन इसी तरह से 7 नंबर जो है हमारा अभी भी है साथ विउस अगर हमें मिल जाते हैं तो हम rank कर जाएंगे क्यों कि हमारे चैनल पर 68 विउस आते हैं अब यहां पर हम results पर जाते हैं देखते हैं कि پहला result हमारा कौन सा आ हा रहा रहा है तो optimization की यहां पर बात हो रही है तो optimization आप देखें किस तरह से है यहाँ पर days 2021 दिखा है तो women's day में हाँ पर apostrophe S लगाया है लेकिन हमारा जो keyword है women's day 2021 है तो यहाँ पर आप देखें अगर आप exactly इस keyword पर आप rank करेंगे तो बहुत अच्छी उमीदे हैं कि आप पहले number पर या दूसरे number पर आ जाएंगे views के अगर बात करें तो अभी क्योंकि latest topic है कल women's day है 8 March को तो 28,000 views 42 views इस तरह की views इनको मिलते हैं 35,000 views तो अगर relatively नया keyword है तो प्रोड़ा views भी कमी आते हैं इसको अगर हम historical देख लें यानि कि हम google trends पर देखें तो हमें कुछ data इसमें मिलेगा कि ये keyword हमारा कप-कप काम करता है तो यहाँ पर ये google trends का data है इस बात का भ्यान रखेंगा ये कोई youtube buddy का वैसे तो feature है लेकिन google trends से ही लेकर आ रहे हैं तो ये March में आके data हमारा जो है वो आपका इदम से जम करता है तो यहाँ आपर event blogging भी आप इसे कह सकते है event video making भी आप इसे कह सकते है तो यहाँ पर score क्या आ रहा है 100 आ रहा है और ये फरवरी 28 से लेके 6 मार 2020 में सबसे ज़्यदा search किया जाने वाला keyword है इसका score जो है वो काफी अच्छा है और इससे पहले ये search नहीं हो रहा था 24 और 30 के बीच में इसका जो score था वो 50 से कम था अगर आप Google Trend के scoring method को समझें तो 50 से नीचे जिसका score है उसको आपको touch नहीं करना है और 50 से plus इसका score है उसको आप touch कर सकते हैं 70-80 तक भी अगर है तो बहुत अच्छा है यहां पर हो जाएगा अब मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरहां से आप इसमें सर्च करते हैं मतलब यह तो मैंने आपको excellent दिखाया middle में कैसे आता है और किस तरह से सारा काम होता है तो जैसे सर्च करिए YouTube SEO YouTube SEO अगर हम सर्च करते हैं तो हमें क्या मिलता है देटा देखें बिल्कुल live कर रहा हूँ अब देखें यहां पर आपको पहले green आया था excellent आया था अभी क्या हुआ कि poor आया poor का मतलब यह है कि search volume अच्छा है लेकिन इसकी optimization strength भी काफी पढ़िया है मतलब यह कि बहुत सारे लोगों ने इस keyword को अपने title, tag description में डाला है एक बार result में देख लेते हैं देखें YouTube SEO YouTube SEO YouTube SEO YouTube SEO तो यह जो है यह well organized तरीके से या कहूं optimized keyword है इसके उपर अगर आप काम करेंगे तो इसमें आपको 696 आपको आपको चाहिए views तब आप जाके सोच सकते हैं कि आप rank करेंगे तो यहाँ पर 68 views आते हैं मेरे channel पर 5 video में last तो मैं इस keyword को नहीं लूँगा लिकिन अगर मैं इसमें year लगाता हूँ जैसे कि आपके सामने आ रहा है year लगाता हूँ तब मेरे को क्या मिलता है चलिए वो भी देख लेते हैं आगे बढ़ने से बढ़े चनल को subscribe ज़रूर कर देना और video अच्छी लगए तो क्योंकि बहुत effort लगती है ऐसी videos को ऐसे tutorials को पनाने में और मैं बिल्कुल आपको complete दे रहा हूँ ऐसा English में तो भेले हैं आपको मिल जा लेकिन हिंदी में आपको ऐसे वो videos आपको नहीं मिलने वाले तो हमारा जो है इसमें fair आया यहाँ पर orange आया orange का मतलब यह हुआ कि यह जो keyword है इसमें optimization strength जो है वो ठीक ठीक है अगर एक पर हम results में जाकर देखें तो YouTube SEO तो बहुत typical keyword था उसके तो हम काम करी नहीं सकते थे लेकिन यह जो keyword है इसमें जो शुरू की जो videos आ रही है उसमें से कुछ videos ऐसी हैं जिन्होंने double-double वार इसका इस्तमाल किया हुआ है जैसे कि यूगी की video आ रही है तो यहां पर YouTube SEO YouTube SEO 2021 और YouTube नहीं इस्तमाल किया है तो यहां पर भी इसको हम कह सकते हैं लेकिन इसके लिए हमें 114 views चाहिए होंगे अब वो views आप कैसे लेकर आओगे और यहां पर search volume जो है वो भी काफी बढ़िया है search results की जो volume है वो भी बहुत बढ़ी है तो इस keyword को भी हम यह कहेंगे कि अगर आपके पास views आते हैं मालिजे 1000-1000 views आते हैं तो in that case फिर आप इसको जरूर target करें और जब अगर आपके पास 1000 views यह 500 views आते हैं तो यह fair नहीं आएगा फिर यह good या excellent या middle में आएगा ठीक है और average views जो इस keyword पे आ रहे हैं वो हमारे 2225 आ रहे हैं इसी तरह से अगर हम इसको और refine करें तो हम देख सकते हैं YouTube हिंदी तो weighted और unweighted आपको समझ में आ गया होगा आप यहाँ पर YouTube SEO 2021 हिंदी इसके उपर हमें video बना सकता हूँ क्यों बना सकता हूँ यह मेरे channel के हिसाब से है unweighted में अगर हम जाएंगे तो भी अच्छा है क्योंकि यहाँ पर search volume में search results जो है वो महाँ 4 million थे यहाँ पर 1 million हो गया साथ-साथ यहाँ पर यह मेरे को दिखा रहा है तो यहाँ पर क्या हुआ कि YouTube SEO 2021 तो पहुत दोगों ने लिखा है लेकिन हिंदी ने लिखा है तो अगर आप हिंदी इसमें add करेंगे तो वो बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा मतलब इन हिंदी इस तरह से अगर आप इसको डालेंगे यह exact आलेंगे तो position आपकी improve यहाँ पर हो सकती है and historical यहाँ पर आपको data इतना शायद मुझे लगता नहीं कि इतना दिखेगा क्योंकि यह specific keyword हो जाता है तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया कि green जब होता है तो excellent है थोड़ा सा purple तोता ही color का हो रहा है तो 71 middle में आ गया तो यह इस तरह से आपको लोग काम करना है अब इससे related और भी आप search कर सकते हैं जैसे YouTube SEO Bangla यहाँ पर regional आ जाता है जैसे यह regional में आपको दिखा रहा हूं करके तो regional का score हमारा क्या आ रहा है वो भी आप देख लीजे यहाँ पर और महाँ पर 1 million के साथ आप complete कर रहे थे यहाँ दो लाग के साथ complete कर रहे है तो यहाँ पर अगर आप Hindi लिख दें एक बार in depth में आपको बारी की से में समझा रहा हूं कि किस तरह से यह पूरा ट्यूबड़ी का जो mechanism है वो हमारा कैसे काम करता है तो यहाँ पर क्या हो गया कि Hindi tutorial 2021 में हमारे पास केवल 729,000 लोगों के साथ हमारा आ गया और यह middle में आ गया मैंने आपको poor भी दिखा दिया आपको मैंने excellent भी दिखा दिया आपको orange color भी दिखा दिया आपको मैंने सारे जो इसकी meter हम मैंने आपको बता दिये तो यहाँ पर हमको चाहिए है सरफ 24 views इसको rank करनारे के लिए और यह देखी यह इसके सारे tags आ रहे है तो मुझे लगता है कि यह आपको clear हो गया होगा इसी तरह से अगर आपका recipe का channel है तो आप यहाँ पर जैसे लिखें दोसा तो दोसा recipe तो यह आपको बता देगा कि कितना क्या क्या हिसाब चल रहा है इस तरह से दोसा recipe आपके सामने आया तो दोसा recipe पर मैं rank नहीं कर सकता क्योंकि एक तो मेरे channel का अलग हो जाएगा फूटे मतलब जो मेरे प्रफाइल है वो अलग हो जाएगा और आपको चाहिए थाई हजार के करीए views अगर आप rank करना चाह रहे है साथ-साथ अनवेटे डिस्कोर में अगर हम जाते हैं तो भी पूर है क्योंकि क्यों पूर है क्योंकि साथ लाग सतर लाग के करीब लोग इसके उपर सर्चेस जो रिजल्ट में जो है वो आ रहे हैं और वैल अप्टिमाइज होगा यह जहां तक है ठीक ठाक अप्टिमाइजिशन है अगर दोसा रेसेपी को आप सर्च करेंगे तो यह एक ऐसा कॉमन सा कीवर्ड है जो आपको हर जगे मिल जाएगा इस्टोरिकल भी अगर आप चेक करें तो मुझे लगता है कुछ डेटा इसको दिखाना चाहिए देखिए इसका डेटा बहुत अच्छा आ रहा है अगर हम करेंट सिचुएशन में बात करें तो 19 परेल 2020 में क्या सबस काफी बढ़िया था उसके बाद हम भी ठीक ठीक जो है वो चल रहा है अब इसमें और हम अगर हम चेंज करें हिंदी कर दें तो देखते हैं कि हमें क्या मिलता है यहाँ पर मैं अब फिरी वर्जन में ही आपको बताऊँगा यह तो मेरा रहेगा अब देखो इसमें दोसा रैसेपी हिंदी तो और ज्यादा नीचे गिर गया क्यों गिर गया कि मंधली सर्चेस देखो एक लाग तीन हजार हैं और साथ मिलियन के साथ आप कंपीट कर रहे हैं और बेसिकली जो इसके आपको कंपीट करने के लिए चाहिए वो तीन लाग चोदा हजार व्यूज चाहिए साथ साथ इसके आवरेज व्यूज आते हैं साथ मिलियन तो आप समझ सकते हो कि कहां यह जो है वो स्टेंड कर रहा है साथ साथ यह जो अनवेटेड है यह आपको हमेशा अच्छा दिखाएगा क्योंकि फिरी वर्दन में काफी सारे यह ब्रॉड तरीके से लेके जाता है तो यहां पर लिखा हुआ भी है क्लिक आउन दावेटेड टैब अब अब तरसी यह स्पेसिफिक चैनल तो यहां पर एक लाग तीन हजार व्यूज हैं मंत्री सर्चेस हैं जिसमें साथ मिलियन के करीब वीडियो सर्चेस में हैं तो आपकी अगर चैनल बढ़ी है और तो आ आपको दिखाता हूँ वह हाता है SEO Studio SEO Studio आपके लिए बहुत important होता है मैं आपको एक वीडियो लेकर दिखाता हूँ तब आपको समझ में आएगा जैसे कि मैं यह वाली वीडियो अपनी ले लेता हूँ आप लोगी support बहुत चाही है मेरे को क्योंकि मुझे मैं भी चाहता हू हूँ कि आप लोग मेरे को प्रोड़ा सा exposure दें तो आप लोग प्लीज कमेंट जरूर किया गीजिए साथ-साथ अब यहां पर हम इस पर गए SEO Studio पर यहां पर इसको रखेंगे और हमारा जो keyword आएगा वह आएगा YouTube अपडेट 2021 यह हमारा एक मैंने का इस वीडियो के लिए मैंने यह keyword यहां पर select किया तो यह हमारे को चेक करके बताएगा कि क्या आपके ने यह जो keyword आपका targeted keyword है वह आपका कहां कहां इस्तवाल हो रहा है तो यह जो keyword है वो मेरा काफी जगह इस्तवाल हो रहा है YouTube अपडेट optimization में कही problem नहीं है and next करूँगा तो यहां पर इससे जुड़े हुए जो भी keywords होंगे या जिनका score अच्छा होगा वो आपको यहां पर असानी के साथ मिल जाएंगे और आप इसको जो है add कर सकते हो अब जैसे suppose करो कि यहां पर मुझे यह add करना है यह मुझे add करना है and यह मु tagging होती है वो specific हो जाती है देखो यह yellow में आपको देख रहा होगा YouTube update 2021 तो यह हमारा targeted हो गया तो यह बहुत अच्छा option मिल जाता है आपको और यह देखे YouTube update policy YouTube update यह सब आप YouTube update कैसे करें यह सब आपके targeted tags हो गये इसके बाद आप next करिए next करने के बाद आपकी जो वीडियो है उसका preview यह दिखा देगा कि आप कोई यह search करेगा तो आपकी वीडियो इस तरह से जो हमापर देखनी लगेगी तो यह बड़ा interesting सा आजाता है उसके बाद आप next करेंगे next करने के बाद अगर आप इसको current वीडियो में apply करना चाहते हैं जो कि मैं चाहता हूं तो आप apply कर दी आप लोग के लिए लेकर हूंगा तो यहां पर यह आपको पता चल जाता है कि कितने कौन-कौन से rank कर रहे हैं इसको save करेंगे एक बार यह देखिए जो आपके rank कर रहे होंगे वो आपको यहां पर दिख जाएंगे कि हाँ मार्च के वें यह हमारे update करेंगे मैं एक बार refresh कर रहा हूं पूरा चैनल को subscribe जरूर करिएगा और bell icon को जरूर प्रेस कीजेगा जिससे आने वाले सारे notification आपको भली बाती मिलते चले जाएं और कोई समस्या किसी तरह कि आपको ना हो उस तरह के बाद अब हम चलते हैं और चीजों की तरह यहां पर आता है वीडियो topic planner वीडियो topic planner में आप जो जो आपने keyword आपने select करे हैं उनको आप ले सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया YouTube SEO 2021 Hindi मैंने यह लिया एक तरीके से यह वो चीज़ है कि आप यह जानना चाहरे हो कि मतलब आप keyword research करके आप टेक्स्ट की फाइल उनाते हैं उसको आप जो है एक planner में आप रखते हो चले जा रहे हो topic planner में तो यहाँ पर आप इसको यहाँ से add to topic planner कर सकते हो keyword आपका successfully आपका add हो गया तो यहाँ पर में हम लिखके रख सकते हैं कि मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा जो भी आपको साथ चीज़े रखने हैं मतलब यह प्री एक तरीके से कहूं कि वीडियो बनाने से पहले की सारी को खूप यह पनती है तो यह अच्छी चीज़ है आप इसमें आपको याद रहता है कि आपने आपने वीडियो कि इसके ऊपर बनानी है तरीके से कहूं तो एक टेक्स फाइल बनाने जैसा है इसके बाद आता है टेक टेक लिस्ट तो अगेन आपने जो टेक्स हैं वो अगर आप लिस्ट में आड़ करना चाहते हैं तो वो आप यहां से आड़ कर सकते हैं जैसे कि मैंने यह कर रखा है तो यह मैंने सारे tags जो हैं यहाँ पर अपने बरखे हुए तो अगर आपको मारली जै कोई tag यहाँ पर add करना है तो YouTube SEO 2021 Hindi तो यह आप कर सकते हैं तो यह आपका add यहाँ पर हो जाएगा और आप इसको insert कर सकते हो अपनी वीडियो के अंदर मतलब कहने का यह है कि आप certain keywords को बायवार अगर use करना चाहते हो अपने वीडियो में तो आप यहाँ बना के रख सकते हो और वो आपको बहुत help करेगा आपकी वीडियो में उसके बाद आता है जी best time to publish I think यह सबसे तो पहले भी था पहले भी हमारे जो classic था उसमें भी हमें बताते थे लेकिन अब देखो वैसे तो यह आपको recommend नीचे कर देगा दो बज़े छे बज़े और दिन के साब से कर रहा है कि Friday को आप 5 बज़े करना Saturday को 2 बज़े करना Friday को 6 बज़े करना टेक्निकल योगी को देख रही है सतीश की वीडियो को देख रही है शीकेश रॉय को देख रही है कौन-कौन सी वीडियो आपकी ओडियंस वाच कर रही है लास्ट सेविन देज में तो यह सारी चीज़े आपको पता चल जाती है तो यहाँ पर साफ साब लिखके आ जाएगा अब यह लेजेंड का लाइसेंस ले लो तो वो आपको पता चलेगा अब लेजेंड का लाइसेंस अभी मैं आपको दिखाता हूँ यह क्लिक मैगनेट कैसे काम करता है कि दूसरे के वीडियो से आपको कितने व्यूज मिलें सेजेशन में कितनी गई वो सारी चीज़ें है इसको आप पढ़ सकते हो साथ-साथ यह जो लाइसेंस है मेरा यह लाइसेंस मेरा अभी स्टेटस में एक्टेव है और मैंने 20 जून को जॉइन किया था और 39 डॉलर का था यह वैसे तो यह काफी महंगा था लेकिन मुझे इन्होंने डिसकाउंट करके जो है काफी सस्ता दिया था और जो है मैंने मेरे पस दो हैं एक्टॉली जो मैंने पहले बोला कि 7800 रुपे मिला था वो मुझे दूसरे चैनल के लिए मिला था यह मेरे को 39 डॉलर का मिला था थोड़ा सा कन्फूजन हो जाता है कई बार कई दो-तिन चैनल जो है तो उसमें हर चैनल के लिए अलाग अलाग इन्होंने मुझे दिया था तो यहाँ पर अगर आप मंथली लेना चाहते हो तो 19 डॉलर के करिवा आपको देने पड़ेंगे अगर आप लेजेंड मंथली लेना चाहते हो तो आपको 49 डॉलर पर मंथ आपको देने पड़ेंगे और अगर आप लेजेंड को yearly खरीदना चाहते हो तो 470 डॉलर आपको देने पड़ेंगे इस बात का आपको ध्यान रखना होगा इसके साथ अगा होम पेज आईए यह इनका ट्यूबर्डी का एकाउंट है इसके अंदर आपको जो आपको options मिलते हैं जो कि आपको promo materials आपको provide होता है वो देखो आप आपका recent upload जो है उसकी thumbnail आपको मिल जाती है यह बहुत अच्छा मुझे लगता है इनका कि बहुत साथ चीज़ें इस लोग आपको करके देते हैं यह आपके recent upload का आपका video आगया आपका embedding का आगया and most popular upload आगया channel का link का आगया and subscription pop up आगया ठीक है यह direct link video आगया यह आपका मतलब बनाग के देते हैं आपको कुछ करने की जुoonsरभी है जो thumbnail है आपका वो आपको मिल जाता है अपना thumbnail अगर आपको किसी video का download करना है तो आप यहांसे कर सकते हो Channel का banner आप यहांसे ले सकते हो and अगर आपको website में लगाना है RSS greed लगाने है तो वो सारी चीज़े आपको यहां से प्राप्त हो जाती है इस तरह से competitor और manager यह सब आपको उसमें मिलते हैं जो आपका legend होता है तो मेरे पास भी pro है, मेरे पास भी legend नहीं है और यह आपका फिरी का मैंने एक जोड़ा हुआ है आप पर अपना चैनल तो यहां पर launchpad आपको देखने को मिलता है जिसमें आपकी जो task होती है वो सारी आपको complete करनी होती है जिसे कोई opportunity दिखती है या कुछ होता है तो आपको यह सब चीज़े प्रोसेस वीडियो जो भी आप मतलब इनको लगता है कि आपकी वीडियो के अंद काफी बड़ा वीडियो था अगर आपको कोई भी दिक्काद आ रही है कुछ आ रही है तो आप यहां से मुझसे पूर्ट चकते हो और जो भी changes आप करोगे वह आपके लिए reflect होंगे आपके चैनल पर और बहुत बढ़िया यह टूल लगता है मुझे और मैं इसको काफी समय से इस्तेमाल कर रहा हूँ और कोई भी डाउट है अगर आपको तो आप मुझसे कमेंट करके जरूर पूछना मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखो और हाँ मैं अगेन इस बात को clarify कर रहा हूँ में यह पाद दो account है एक मेरा यह है जिसमें मैंने 39 डॉलर दिये थे एक मेरा तूसरा account है जिस पर मैंने 1000 रुपए के आसवास दिये थे exactly मुझे याद नहीं कोई काफी समय से मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में तब तक अपना ध्यान लखो next वीडियो आप किस पे completely देखना चाहते ह तो यह भी मेरे को कमेंट करके बताना क्योंकि मैं आप जो भी टोटोल बनाऊंगा वह थोड़े से लंबे बनाऊंगा और एक एक चीज को आपको समझाते हैं बनाऊंगा बहुत बहुत धन्यवाद